हेलो, मेरा नाम Ganesh Yadav है और मेरे चैनल का नाम gtv है। तो आइए आज आप सभी को मैं रामायण की एपिसोड 28 से क्या-क्या सीख सकते हैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले आप सभी को सीताराम, और आइए अब शुरू करते हैं। तो नंबर एक पे हमें यही सीखना चाहिए कि हम यदि भगवान की सच्ची भक्ति करेंगे, उनकी प्रेम करेंगे, तो भगवान हमारी सारी विपत्तियाँ, सारी कष्ट अपने ऊपर ले लेते हैं। जिस प्रकार ऋषि मुनियों ने भगवान की जब तपस्या करना शुरू किया तो भगवान आके सारे राक्षसों को मिटा कर उनकी सारी विपत्तियों को आकर ख़त्म कर दिया। और इसके साथ साथ हमें रामायण के एपिसोड 28 से ये दूसरी बातें क्या सीखनी चाहिए कि धर्म, धर्म को अधर्म कितना ही देर तक क्यों ना परेशान कर ले, फिर भी धर्म का ही विजय होता है। जिस प्रकार ऋषि मुनियों को राक्षसों ने कुछ समय बहुत परेशान किया, फिर भी राक्षसों का विनाश हुआ और ऋषि मुनियों का जीत हुआ। तो अर्थात उससे यही सीखने को मिलता है कि अधर्म पे धर्म का सदा ही विजय होता आ रहा है। और इसके साथ साथ हमें रामायण की एपिसोड 28 से ये तीसरी बातें क्या सीखनी चाहिए कि हमें ऋषि मुनियों को मुनियों के सामने बैठने से क्या-क्या फ़ायदा होता है। जिस प्रकार हम सूरज के सामने अथवा घाम में बैठने से बिना कुछ प्रयास करे ही हमारे अंदर ताप शक्ति आती है, इसी प्रकार यदि हम ऋषि मुनियों के सामने बैठते हैं तो बिना कुछ प्रयास करे ही हमारे अंदर की जो विकार होती है और जो अवगुण होती है वो, वो ऑटोमेटिक ही ख़त्म होने लगता है। तो इसीलिए हमें उनके समीप बैठना चाहिए। और इसके साथ साथ हमें रामायण के एपिसोड 28 से ये चौथी बातें क्या सीखनी चाहिए कि हमें जिस प्रकार पानी में लिखा लिखा हुआ अक्षर कुछ ही समय में ही ख़त्म होता ख़त्म हो जाता है, तो उसी प्रकार हमें भी अपने अंदर जो हमारे अंदर क्रोध है, काम है, उस उतने ही समय ही रखना चाहिए। जिस प्रकार पानी में जब लिखा हुआ अक्षर तुरंत ही मिट जाता है, तो इसी प्रकार हमारे हमें भी अपने अंदर उस क्रोध काम को थोड़े ही समय रखने चाहिए, अन्यथा वो हमारी विनाश को कारण बन जाएगा। जिस प्रकार पत्थर अथवा शिला में लिखा हुआ अक्षर बहुत देर दिन, दिन तक रहता है और वो जल्दी नहीं ख़त्म होता है, तो इसी प्रकार हमारे अंदर जो क्रोध है, जो विकार है, यदि हम ख़त्म नहीं करेंगे तो हमारी और सामने वाला दोनों का विनाश का कारण बनेगा। तो यदि ये वीडियो आपका अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद। सीताराम।